Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ हाल ही में देखो एक बहुत ही अजीब सा इवेंट हुआ है। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आप देखोगे ये है एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत। आज के समय आपको बताऊंगा कि जी सेवन कंट्रीज़ का एक समिट हो रहा है यूनाइटेड किंगडम में, और यहाँ पे आप देख पाओगे, मैं जूम इन करता हूँ कैरबिस बे में। कैरबिस बे उस रिजॉर्ट का नाम है जो आपको मिलेगा यूके के सदर्न पार्ट में, और यहाँ पर आज के समय जी सेवन लीडर्स इकट्ठा हो चुके हैं और मीटिंग चल रही है। अब इस मीटिंग के दौरान अचानक से china को लेकर विवाद इतना ज़्यादा बढ़ गया कि जो बाइडन के कहने पर एक पूरी बिल्डिंग खाली करनी पड़ी, वहां पर internet डिस्कनेक्ट करना पड़ा, पूरा आसपास का जो एरिया है वहां पर internet डिस्कनेक्ट कर दिया गया। क्यों? क्योंकि world leaders को यहाँ पे बातचीत करनी थी बहुत ही सीक्रेटिव तरीके से china के इशू के बारे में। ये एक इतनी ज़्यादा अजीब सी बात है कि china को लेकर जब इनको बात भी करनी थी तो उन्होंने ये इंश्योर किया कि बात कहीं से लीक ना हो जाए, कुछ रिकॉर्ड ना हो जाए, internet का एक्सेस यहाँ पे नहीं होना चाहिए। इंश्योर किया गया कि कंप्लीट सीक्रेसी में बिल्कुल ओपनली सब कंट्रीज यहाँ पे डिस्कस कर पाएँ कि china को लेकर क्या डर है, क्या फ्यूचर प्लान होने चाहिए, किस हद तक वो चाहते हैं कि वो china के अगेंस्ट एक्शन ले। और यहाँ पे कौन-कौन से लीडर शामिल थे, देखो जो जी सेवन देश हैं उनके लीडर्स यहाँ पे शामिल थे, मतलब कि Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूएसए। ना यहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि जो लेटेस्ट फोर्टी सेवन्थ जी समिट है यहाँ पे भारत को भी तो इनवाइट किया है, तो भारत ने इस सीक्रेट मीटिंग में पार्टिसिपेट नहीं किया। देखिए मोदी जी को इनवाइट तो किया था, मगर सिंस देश में कोविड को लेकर हालत काफ़ी ख़राब है, मोदी जी ने डिसाइड ये किया कि ये थ्रू internet वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पार्टिसिपेट करेंगे इस समिट में। और सिंस यहाँ पे जो बिल्डिंग थी, यहाँ पे internet कट कर दिया गया, कंप्लीट सीक्रेसी थी, तो ऑब्वियस सी बात है इंडिया की यहाँ पर पार्टिसिपेशन नहीं हो पाई। जी सेवन समिट पे एक मेरी अलग से वीडियो भी आएगी, एक बार जो इनका प्रॉपर डिक्लेरेशन है ये सामने आ जाए, उस पर मैं एक प्रॉपर जी सेवन समिट का एनालिसिस भी आपके लिए लेके आऊँगा बाद में। मगर अभी के लिए अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर इवेंट की, तो जी सेवन में साफ साफ दिख रहा है कि बंटवारा हो चुका है, दो खेमे बट चुके हैं। क्योंकि देखो china का इशू यहाँ पर यह है कि china एक खतरा भी है, थ्रेट भी है, मगर china से इन्वेस्टमेंट भी आ सकती है, china से ट्रेड भी कर सकते हैं, वहाँ पे बहुत ज़्यादा बड़ी आबादी है जो एक कंज्यूमर मार्केट है, उनको एक्सपोर्ट भी करना चाहती है कंट्रीज। तो दो इश्यूज को लेकर यहाँ पे बहुत बातचीत हुई। टू बी ऑनेस्ट ये जो पूरा समिट था ना, it was centred around China. China के जो भी इनके प्लान्स हैं, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, उसको कैसे काउंटर करना है, china पे क्या सैंक्शन लगाने हैं, इस पूरे समिट में लग रहा है कि 70 से लेकर 80% जो टाइम और एफर्ट है ये सिर्फ china पर ही फोकस किया गया। और china से रिलेटेड दो इश्यूज हैं जिन पर जी सेवन कंट्रीज काफी हद तक चिंतित है। एक तो ये है कि china का बढ़ता प्रभाव, एक्चुअली ये तो सबसे बड़ा इशू है। यूएसए को ये पता है कि इन्होंने अपने इतिहास में china जैसा राइवल कभी भी फेस नहीं किया। यूएसएसआर बहुत स्ट्रांग था, मगर यूएसएसआर की कमजोरी ये थी कि इन्होंने कभी अपनी अर्थव्यवस्था स्ट्रांग नहीं करी। china देखो आप कह सकते हैं एक अपडेटेड और ज़्यादा इवॉल्व वर्जन है यूएसएसआर का।
जो भी कमियां थी यूएसएसआर में, china ने सारी कमियां दूर कर ली हैं। इन्होंने इंश्योर कर लिया है कि इनके लोग ज़्यादा अच्छी ज़िंदगी जिए, ताकि कल को china के लोग कम्युनिस्ट पार्टी के अगेंस्ट बगावत ना करना स्टार्ट कर दें। उसके अलावा इन्होंने बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा करना स्टार्ट कर दिया है। हॉलीवुड पे आज के समय china का पूरा कब्जा है। बहुत सारी हॉलीवुड मूवीज आज के समय जो डिपेंड करती है चाइनीज मार्केट पे अपने रेवेन्यू के लिए, और इवन जो इनकी प्रोडक्शन होती है वो भी आज के समय china से ही आ रही है। हॉलीवुड एक टाइम पे जो लोग कहते रहे न्यूट्रल है और बहुत अच्छी मूवीज़ बनाता है, इन द फ्यूचर आप देखोगे कि बहुत सारी हॉलीवुड मूवीज़ भी एक सॉफ्ट टाइप का चाइनीज़ प्रोपेगेंडा ही बन के रह जाएगा। तो china का जो बढ़ता प्रभाव है इससे जी सेवन कंट्रीज काफ़ी हद तक चिंतित हैं। फिर दूसरा यहाँ पे इशू आता है उइगुर मुस्लिम्स का। china यहाँ पे शिंगशांग प्रोविंस में आज के समय जो मुसलमानों के साथ कर रहा है, ये देखो एक बहुत बड़ा इशू है। कई कंट्रीज इसको लेकर चिंतित हैं। अब बातचीत यहाँ पर यह चल रही है कि china के ह्यूमन राइट अब्यूज़ को लेकर किस लेवल के सैंक्शंस लगाए जाएं china पर। और यूएसए का मीडिया आज के समय ये रिपोर्ट कर रहा है कि main difference G seven countries के बीच में यही है कि china पर कैसे सैंक्शंस ये इंपोज करें, ये सैंक्शंस कब इंपोज किए जाएं, और क्या China genuinely G seven countries के लिए, वेस्ट के लिए इन पर्टिकुलर एक बहुत बड़ा खतरा है, या फिर हम बस यहाँ पे एजम्पशन कर रहे हैं कि china बहुत बड़ा खतरा है, china को भी ग्लोबल ऑर्डर में मिलाकर हम पीसफुली कोएग्जिस्ट कर सकते हैं। तो इसको लेकर काफ़ी मतभेद है। और मतभेद किसके बीच में है? देखो यहाँ पे बन चुके हैं दो ग्रुप्स। एक तरफ तो है यूरोपियन देश, मतलब कि फ्रांस, जर्मनी, इटली, उसके अलावा जापान भी यहाँ पर कुछ हद तक शामिल है इनके। फिर दूसरी तरफ है तीन देश, इसमें है कनाडा, यूएसए और यूके। जो बाइडन यहाँ पर लीड कर रहे थे इस ग्रुप को, और बाय द वे जो ये कनाडा, यूके, यूएस का ग्रुप है, इसको कहा जा रहा है Anglo Saxon alliance. Anglo Saxon देखो आज के समय इन मॉडर्न टर्म्स, हिस्टोरिकली उसका मतलब कुछ और था, इन मॉडर्न टर्म्स इसको कहा जाता है इंग्लिश स्पीकिंग ब्रदरहुड। इसमें भारत को ये गिनते नहीं है क्योंकि ओवरवेलमिंगली हमारी बहुत सारी आबादी इंग्लिश बोलती नहीं है, मगर वेस्टर्न आइडियाज़ और क्रिश्चियनिटी और इंग्लिश स्पीकिंग ये सब चीज़ें जब मिलती हैं तब ये लोग कहते हैं कि ये देश है एक एंग्लो सैक्सन देश। तो प्राइमरली जो पांच एंग्लो सैक्सन देश है दुनिया में, ये हैं USA, United Kingdom, New Zealand, Australia और कनाडा। तो एंग्लो सैक्सन कंट्रीज तो चाहती है कि china के अगेंस्ट एक्शन लिया जाए, मगर यूरोप और जापान जिनके काफ़ी हद तक ट्रेड रिलेशंस हैं china के साथ, वो नहीं चाहते कि ऑल टुगेदर china के अगेंस्ट ये हो जाएं। ये लोग चाहते हैं कि अभी china के अगेंस्ट जो भी एक्शन लेना है स्लोली और स्टडीली लेना चाहिए, कोई मेजर एक्शन लेने का समय अभी आया नहीं है। मगर जो बाइडन बहुत ही अग्रेसिवली यहाँ पे प्रमोट कर रहे हैं इस आइडिया को कि एक जॉइंट डिक्लेरेशन यहाँ पे निकालते हैं, मिल के निंदा करते हैं china की उइगुर मुस्लिम्स को लेकर, मगर जो बाकी यहाँ पर चार देश है वो यहाँ पर जो बाइडन की नीति से एग्री करते नहीं है। और बाय द वे जो ये एंग्लो सैक्सन और यूरोपियन कंट्रीज के बीच में मतभेद है, ये सिर्फ जी सेवन तक थमा नहीं हुआ, ये मतभेद आपको नेटो में भी मिलेगा। एंग्लो सैक्सन कंट्रीज ये कहती हैं कि नेटो में सिर्फ हम ही कंट्रीब्यूट कर रही हैं, वेराज यूरोपियन कंट्रीज कहती है कि नहीं ऐसी बात नहीं है, हम भी कंट्रीब्यूट करते हैं। तो देखो हालांकि डिस्प्यूट्स यहाँ पे काफ़ी थे, और टू बी ऑनेस्ट मुझे पता नहीं है, किसी को भी नहीं पता कि जो सीक्रेट मीटिंग हुई है यहाँ पे उन्होंने क्या बात करी है, क्या कोई यहाँ पर मिलिट्री प्लान डिस्कस किया गया, ताइवान को लेकर कोई बड़ा यहाँ पे प्लान डिस्कस किया गया। अभी तक हम यहाँ पे गैस ही कर सकते हैं क्योंकि सीक्रेट मीटिंग के बारे में इन्होंने कोई प्रॉपर नोटिफिकेशन तो पब्लिश करी नहीं। मगर ऐसा भी नहीं है कि देखो जी सेवन कंट्रीज बिल्कुल बढ़ चुकी हैं और ये बिल्कुल फंक्शन नहीं कर पा रही। G7 Summit में कुछ तरक्की हुई है। एक तरक्की तो यहाँ पर यह है कि जो china का बेल्ट एंड रोड प्रोग्राम है, जिसका सीपैक भी पार्ट है, इसको काउंटर करने के लिए जी सेवन कंट्रीज ने लॉन्च किया है खुद का एक प्लान, और इसको ये कहते हैं green belt and road. Officially USA इसको कह रहा है बी थ्री डब्ल्यू, मतलब कि बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड। इसमें ये कह रहे हैं कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं वहां पर ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की जो इन्वेस्टमेंट चाहिए वो हम करके देंगे। अब ये कहाँ से करेंगे, इनके पास इतना पैसा कहाँ से आएगा, वो किसी को पता नहीं है। अभी के लिए देखो ज़्यादातर देश इनके प्लान पर विश्वास करेंगे नहीं जब तक ये कुछ कंट्रीज को हेल्प नहीं करते। दुनिया ने china के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को भी सीरियसली नहीं लिया था जब तक china ने हम्बनटोटा नहीं कब्जाया, उसके अलावा पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट को बिल्ड नहीं किया। आज के समय सब लोग मान के चल रहे हैं कि हाँ बिल्कुल china बहुत हद तक सीरियस है और कमिटेड है towards belt and road initiative. तो ऐसे स्टेप्स पहले जी सेवन को लेने होंगे, तभी दुनिया इनके प्लान को सीरियसली कंसिडर करेगी। और देखो लॉन्ग टर्म की अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमको ये भी देखना होगा कि इटली एक बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर देश है विद इन जी सेवन। इटली अकेला देश है जी सेवन कंट्रीज में जिसने china का belt and road initiative join कर रखा है। और इटली देखो जी सेवन का भी पार्ट है, जी ट्वेंटी का भी पार्ट है। अभी जो जी ट्वेंटी समिट होगा उसको होस्ट करेगा इटली, और इटली ने यहाँ पर यह कहा है कि सिंस हम होस्ट करेंगे समिट, हम नहीं चाहते कि जी ट्वेंटी समिट में china के अगेंस्ट कोई भी स्टेटमेंट दी जाए। तो मेरे हिसाब से देखो in the future G seven countries को ऑल टुगेदर कुछ मेंबर्स हटाने होंगे, कुछ मेंबर्स ऐड करने होंगे अपनी करंट स्टेट में। ये कोई बड़े निर्णय नहीं ले पाएंगे प्रॉपरली, हमेशा हर समिट में हर मीटिंग में इनके मतभेद ही होते रहेंगे। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे एसएससी, बैंक, यूपीएससी, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। देखो यहाँ पे आपने अगर कोर्स परचेज कर लिया तो video lecture आप देख पाएंगे फ़ोन पर, टैबलेट पे, कंप्यूटर पे, कहीं भी। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, रजिस्टर करो और यहाँ पे क्लिक करो अपने एग्जाम ऑफ चॉइस पे। फॉर एग्जांपल अगर आपको प्रिपेयर करना है for SSC, click on SSC और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं ट्वेल्व मंथ्स या फिर ट्वेंटी फोर मंथ्स कोर्स। जो ट्वेल्व मंथ कोर्स है ये पर मंथ आपको पड़ेगा five hundred and forty two rupees का, मगर ये प्राइस भी पे मत कर देना। यूज़ करो यहाँ पे प्रोमो कोड PD10 और प्राइसेस और भी ज़्यादा गिर जाएंगे। So use the promo code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.